हेलो एवरीवन, मैं स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल Hyper Trade SB पे। मैं हूं मोहम्मद सोहेल और आज मैं एनालिसिस करने वाला हूं combination of EMA and RSI। RSI का पहला सीरीज का वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, जिसका नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। अभी ये दूसरा सीरीज है जिधर मैं आपको ईएमए के साथ आरएसआई का कॉम्बिनेशन बताऊंगा। ऑलरेडी मैं आरएसआई पे डिटेल्ड वीडियो बनाया हूं, जिसके अंदर मैं एक्सप्लेन किया हूं कि आरएसआई कैसे काम करता है। आप नीचे डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक है, क्लिक करके आप देख सकते हो पहला सीरीज का वीडियो। अभी मैं आपको ईएमए, कंप्लीट ईएमए के साथ आरएसआई कैसे काम करता है वो मैं बताना चाहता हूँ। दोस्तों, पहले हम लोग क्या करते हैं, कभी भी कौन से भी स्टॉक में एंट्री लेने से पहले पहले देखना, देखते हैं कि स्टॉक के अंदर प्राइस एक्शन कैसा है, स्टॉक की वॉलेटिलिटी कैसी है, स्टॉक का प्राइस क्या है और स्टॉक कितना मूवमेंट दे सकता है, ये सब कुछ हम लोग देखते हैं। उसी तरीके से आज मैं आपको 200 EMA, 100 EMA and 50 EMA का एनालिसिस करके बताऊंगा। अभी ये तो मैं 400 कर चुका हूँ, इसे हम लोग 100 ईएमए करेंगे, राइट, 100 ईएमए। अभी यहाँ पे क्या होने वाला है, अभी सिंपल से मैं आपको एक सिनेरियो बताता हूँ। कई सर्कमस्टेंसेस ऐसे आ जाती हैं मार्केट में कि हमारा जो प्रिडिक्शन होता है 100% होने के बाद भी थोड़ा बहुत तो ऊपर मूवमेंट हो गया तो भी डरते हैं, थोड़ा बहुत नीचे भी मूवमेंट हो गया तो डरते हैं, तो हमें नहीं डरना चाहिए। ऐसे सिनेरियोस में क्या-क्या करें, कैसे कैसे ईएमए को लेके चलें, मैं आपको डिटेल एक्सप्लेन करूंगा। पहले मैं 100 ईएमए हाइड करता हूँ, 50 ईएमए हाइड करता हूँ, ओनली मैं आपको 200 ईएमए लगा के एनालिसिस करके बताता हूँ। देखिए अभी हम लोग काफी आगे का भी देखे हैं, काफी अभी जो प्रेजेंट सिनेरियो चल रहा है, आज का डेट 13 दिसंबर है, जो मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, आपको आज के वीडियो में भी समझ में आएगा कि कैसे हम लोग काम करते हैं। आरएसआई के अंदर मैं क्या समझाया, आरएसआई के अंदर अपने पहले सीरीज के वीडियो में मैं समझाया था, ये वाला जो जोन होता है इसके अंदर oversold mid of bottom fishing होता है, जिधर मैक्सिमम से मैक्सिमम लोग 200 ईएमए को एनालिसिस करते हुए एंट्री लेते हैं। एंड जो 70 आरएसआई से लेके जो 80 आर, सॉरी, 60 आरएसआई तक का जोन होता है, ये भी ओवरसोल्ड ओवरबॉट जोन होता है, जिधर इन लेवल्स को देखते हुए एग्जिट भी करते हैं दोस्तों। अभी चलिए 200 ईएमए का एनालिसिस बताता हूँ। अभी फॉर एन एग्जांपल यहाँ पे ईएमए नीचे से जा रहा है पर स्टॉक ऊपर है, तो स्टॉक यहाँ से फॉल करेगा, ये हमें कैसे मालूम होगा। अभी यहाँ पे ईएमए नीचे से आ रहा है, ईएमए ऊपर से, यहाँ पे देखो यहाँ पे ईएमए ऊपर से आ रहा है और यहाँ पे ओवरसोल्ड जोन में जो डिप्रिसिएशन मैं समझाया था 60 टू 40 आरएसआई में, यहाँ पे नीचे गिरा, उसके बाद बॉटम फिशिंग, उसके बाद रैली देखने को मिली, 40 आरएसआई का सपोर्ट, ओवरबॉट जोन, उसके बाद स्टॉक के अंदर हमें रैली देखने को मिला। उसके हिसाब से अभी 200 EMA कैसे काम करेगा ये मैं क्लियरली बता देता हूँ। ये जो डी दिख रहा है ये डिविडेंड है, यहाँ पे जो डी दिख रहा है ये डिविडेंड है। इसका भी आपको टेंथ सीरीज का वीडियो आएगा, अभी तो ये दूसरा सीरीज का वीडियो है, तो चलिए मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। अभी रिलायंस इंडस्ट्रीज जाना माना स्टॉक है जिसके अंदर ओवरबॉट और ओवरसोल्ड ज़्यादा भी होता है और डिप्रिसिएशन और अप्रिसिएशन भी ज़्यादा होता है। तो हमें ट्रेंड के हिसाब से फ्यूचर सेल पे कैसे काम कर सकते हैं और मंथली एक्सपायरी पे पुट पे कैसे काम कर सकते हैं, जैसे प्रीमियम मेल्ट होने पे भी बेनिफिट होना चाहिए और अगर हम लोग पुट लेके भी बैठे हैं तो हम लोगों को उसके अंदर प्रीमियम ऐड होने से भी बेनिफिट होना चाहिए मंथली और शॉर्ट टर्म के हिसाब से। चलिए अभी 200 EMA कभी भी कैंडल्स के ऊपर क्लोजिंग देके सपोर्ट लेता है, 100% श्योर वो ऊपर ही जाता है। फॉर एन एग्जांपल आप यहाँ पे देख सकते हो, फॉर एन एग्जांपल यहाँ पे देख सकते हो, फॉर एन एग्जांपल यहाँ पे देख सकते हो, फॉर एन एग्जांपल यहाँ पे भी देख सकते हो, फॉर एन एग्जांपल यहाँ पे और एग्जांपल यहाँ पे भी। ठीक है, अभी यहाँ पे कैसे ऊपर गया और क्यों गया, फॉर एन एग्जांपल पहले सीरीज के वीडियो में मैं क्या बताया था, स्टॉक के अंदर जैसे ही RSI 60 ब्रेक होता है तो स्टॉक डिप्रिसिएशन में आता है, इसका मतलब स्टॉक फॉल करता है। अभी जैसे फॉल करता है इसे 40 RSI ब्रेक करके सेलिंग में जाके मिड ऑफ बॉटम फिशिंग या ओवरसोल्ड में जाके बॉटम फिशिंग देना चाहिए। ये मिड ऑफ बॉटम फिशिंग लिया, इसके पीछे रीजन क्या है मिड ऑफ बॉटम फिशिंग, 200 EMA का सपोर्ट। जैसे mid of bottom fishing appreciation 60 RSI, यहाँ पे ओवरबॉट, जैसे ही ओवरबॉट जोन पे ये 200 EMA का सपोर्ट लिया वैसे ही ऊपर भाग गया, समझ में। उसके बाद यहाँ पे भी आप देख सकते हो 60 RSI ब्रेक हुआ, जिधर हमें डिप्रिसिएशन देखने को मिला, यहाँ पे RSI का सपोर्ट, यहाँ पे थोड़ा बहुत स्टॉक के अंदर है। पहली बात तो है डिप्रिसिएशन में, डिप्रिसिएशन में कभी भी स्टॉक होता है, अगर स्टॉक थोड़ा बहुत भी RSI 40 का सपोर्ट लेकर रैली लेता है कभी बिलीव नहीं करना। फॉर एन एग्जांपल आप यहाँ पे भी देख सकते हो, फॉर एन एग्जांपल आप यहाँ पे भी देख सकते हो। जब तक 200 EMA का सपोर्ट RSI 40 पे नहीं मिल रहा है, कहाँ मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, यहाँ पे सपोर्ट है नहीं है, इसीलिए स्टॉक के अंदर fall, mid of bottom fishing, उसके बाद देखो फिर से रैली, थोड़ा बहुत रैली, फिर से सेलिंग। क्यों सेलिंग? क्योंकि यहाँ पे भी 200 EMA का सपोर्ट नहीं मिला, दिख रहा है यहाँ 40 RSI जिधर सोल्ड होने के बाद जैसे अप्रिसिएशन आया 200 EMA का सपोर्ट, क्या सपोर्ट, 200 EMA का सपोर्ट 60 RSI तक भागा नहीं भागा, 100% भागा। अभी यहाँ इस सिनेरियो में हम लोगों को रैली कहाँ तक मिलेगा, ये पहला ब्रेकडाउन है, ये दूसरा ब्रेकडाउन है। हम लोग क्या करते हैं, अगर स्टॉक के अंदर ओवरबॉट हो गया तो हम लोग क्या करते हैं, सेकेंड टारगेट यहाँ पे लगाते हैं, फर्स्ट टारगेट यहाँ पे लगाते हैं। फर्स्ट टारगेट के बाद अगर प्रॉफिट बुकिंग चल रही है तो एग्जिट कर जाते हैं, फिर एग्जिट। अभी अगर आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे क्या सपोर्ट है, 200 EMA का। यहाँ पे कहाँ सपोर्ट है, 200 EMA का। यहाँ कहाँ पे सपोर्ट है, 200 EMA का। मैं क्या बोला, अगर हमारी एंट्री भी हुई, थोड़ा बहुत नीचे ऊपर भी हो गया, तो पब्लिक क्या होती है, डर जाती है। डरना नहीं है, अगर इसे कंप्लीट फॉल करना है, एक दो कैंडल में अच्छा सेलिंग देना चाहिए। यहाँ 40 RSI है, ज्यादा से ज्यादा गिरेगा तो भी अपने ब्रेकआउट तक ही गिरेगा, उससे ज्यादा नहीं गिरेगा। और स्टॉक के अंदर क्या हो गया, रैली। जब कौन से भी स्टॉक के अंदर यहाँ 60 टू 70 RSI या 70 टू 80 RSI के अंदर स्टॉक क्या करता है, स्टॉक एग्जिट करने का चांस देता है। क्या देता है, एग्जिट करने का चांस। कई लोग क्या करते हैं पता है, एग्जिट कर जाते हैं, फिर रैली में एंट्री ले लेते हैं, जिधर एक ऐसी रिवर्सल रैली आ जाती है जिधर से प्रेशर ऑन सेलिंग कंप्लीट देखने को मिलता है दोस्तों। अभी मैं आपको तीसरा एग्जांपल देता हूँ। यहाँ पे क्या है, मिड ऑफ बॉटम फिशिंग, उसके बाद यहाँ पे क्या मिला, R S I two hundred, sorry E M A two hundred का सपोर्ट, यहाँ पे भी रैली। समझ में आया। अभी यहाँ पे अगर आप देखोगे, यहाँ पे बॉटम फिशिंग है, डिप्रिसिएशन में EMA का ऊपर का लेवल ब्रेक कर रहा है और सपोर्ट हमारा कहाँ का मिल रहा है, सपोर्ट हमारे फर्स्ट ब्रेकआउट लेवल का मिल रहा है, सेकंड ब्रेकआउट का नहीं। तो हम लोग क्या करते हैं, बॉटम फिशिंग में पहले यहाँ पे एंट्री ले लेते हैं, दूसरा सेकंड बॉटम फिशिंग का जो लेवल होता है अगर वो ब्रेक किया तो यहाँ पे एवरेज, वरना हमें रैली देखने को मिलता है। जैसे ही RSI 40 का लेवल मिला, RSI 40 का लेवल मिला, यहाँ पे देखो क्लियरली देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो RSI 40 का सपोर्ट जहां से रैली देखने को मिला। अभी फॉर एन एग्जांपल यहाँ पे क्या हो रहा है पता है, यहाँ पे 60 RSI break करके डिप्रिसिएशन में है और रिलायंस इंडस्ट्रीज जानबूझ के थोड़ा बहुत रैली दे रहा है बायर को कैच करने के लिए। जैसे ही बायर कैच करेगा यहाँ से क्या होगा, फॉल होगा। क्यों फॉल होगा, क्योंकि 200 EMA का सपोर्ट यहाँ पे नहीं है, समझो यहाँ पे नहीं है, थोड़ा बहुत ऊपर जाएगा फॉल करेगा। फॉर एन एग्जाम्पल यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके से, यानी अभी स्टॉक डिप्रिसिएशन में ये हो गया 200 EMA। अभी मैं 200 EMA को हाइड करके 100 EMA लगाता हूँ। 100 EMA से हमें फायदा क्या होता है पता है, 100 EMA से डबल फायदा ये होता है, 200 EMA for an example 200 EMA का सपोर्ट मिलते हुए 100 EMA complete support दे रहा है, जहां पे आप देख सकते हो यहाँ पे सप्लाई जोन है जिसका इमीडिएट ट्रेंड, यहाँ पे हम लोगों को कंफर्मेशन मिला, यहाँ पे डबल कंफर्मेशन, यहाँ पे थोड़े दिन ट्रेड किया फिर रैली। अभी हमारा 100 EMA का एग्जांपल आपको यहाँ पे परफेक्ट मिलेगा। जैसे 200 EMA का सपोर्ट लेके डबल सपोर्ट लेके बढ़ता है, वैसे ही अगर हंड्रेड ईएमए अगर लेवल ब्रेक करते हुए 200 ईएमए भी ब्रेक करता है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे हम लोगों को है फॉल। जब तक हमारा RSI 40 पे, मैं यहाँ पे एंट्री देता ही नहीं, मैं यहाँ पे एंट्री दूंगा भी नहीं। क्यों नहीं दूंगा? क्योंकि यहाँ पे 200 EMA का सपोर्ट नहीं है। जैसे ही ये RSI 40 अप्रिसिएशन में आया एंड सपोर्ट मिला 200 EMA का और 100 EMA का, रैली अपने ब्रेकडाउन लेवल तक एंड सेकंड ब्रेकडाउन, पहला ब्रेकडाउन पहला टारगेट होता है, सेकंड ब्रेकडाउन दूसरा टारगेट होता है। और EMA और RSI का अगर नीचे हम लोगों को यहाँ पे गैप डाउन देखने को मिला, जब तक गैप डाउन ब्रेक नहीं करता जब तक सेकंड टारगेट नहीं देता। इस तरीके से 100 और 200 से बेनिफिट लिया जा सकता है। चलो अब मैं 100 भी रोक देता हूँ, 200 भी रोक देता हूँ, अभी मैं लगाता हूँ 50। 50 से हमें ये मालूम होता है, अब देखो मैं 100 लगा दूं, ठीक है, 200 लगा दूं, समझ में आ गया। डबल कन ट्रिपल कंफर्मेशन समझो, मैक्सिमम से मैक्सिमम एनालिसिस 200 और 100 EMA से समझ में आ जाता है कि हम लोग शॉर्ट टर्म में काम कर सकते हैं। अगर हम लोगों को कुछ सिनेरियो में समझ में नहीं आ रहा है कि भाई अब ये यहाँ से सेलिंग में जाने वाला है, first selling confirmation, second selling confirmation, overbought, complete overbought, perfect overbought. Overbought भी तभी होता है जब स्टॉक के अंदर RSI 40 पे 200 EMA का सपोर्ट, उसके बाद 100 EMA का सपोर्ट, उसके बाद 50 EMA का सपोर्ट। इस तरीके से EMA RSI के साथ क्लब करके काम करता है। RSI क्या है? ऑसिलेटर है, जो ऑसिलेट करते हुए हमें बताता है कि पोजीशन कौन सी और कैसी होती है दोस्तों। एंड अभी यहाँ पे मैं एनालिसिस खत्म करता हूँ दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, एनालिसिस समझ में आया, मेरा एक्सप्लेनेशन समझ में आया, तो दोस्तों वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और हर चीज़ मैं अपने telegram channel पे अपडेट देते रहता हूँ। अगर आप अभी तक अपने telegram channel पे नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you so much for watching my video.